नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में, जिसमें हम अफीम की सफल खेती के बारे में बात करने वाले हैं। किसान साथियों, इस स्थिति में जब अफीम होता है तब उसमें चीरा लगाने की तैयारी की जाती है। अभी आपको बहुत सारे फूल दिखाई दे रहे होंगे। धीरे धीरे डोडे जो हैं उनका आकार बढ़ता जाएगा और डोडे पक जाएंगे, उसके बाद चीरा लगाने की तैयारी की जाती है। तो किसान साथियों, बहुत इस स्थिति में बहुत सारी बीमारियों का प्रकोप भी देखने को मिलता है अफीम में, जिसकी वजह से उत्पादन में कमी आती है। तो किसान साथियों, अगर आपके अफीम में इस स्थिति में सफ़ेद मस्सी हो, जो कि प्रायः देखी जाती है, इस स्थिति में सफ़ेद मस्सी का प्रकोप बहुत ज़्यादा देखा जाता है। तो किसान साथियों, इस स्थिति में आप इंडेक्स का जो माइक्रोबुटानिल होता है, जो अभी मैं आपको वीडियो में दिखाने वाला हूँ, ये किसान साथियों आप देख सकते हैं, इसका आप स्प्रे कर सकते हैं। और दस आरी में कम से कम सात टंकी बनाकर इंडेक्स का जो माइक्रोब्यूटानिल आता है, नागार्जुना का जो इंडेक्स है, उसका स्प्रे कर सकते हैं। ये सफ़ेद मस्सी पर बहुत ही अच्छा कारगर होता है और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट भी होता है। तो किसान साथियों, आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। और यदि आपके अफीम में ज़्यादा सफ़ेद मस्सी का प्रकोप है तो इसके साथ आप कस्टोडिया भी मिला सकते हैं, जो कि अभी आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। इसके साथ आप कस्टोडिया भी मिला सकते हैं, जिसमें एजोक्सिस्ट्रोबिन और टेब्यूकोनाजोल पाया जाता है। तो किसान साथियों, ये तो हुई बीमारी की बात। अगर सफ़ेद मस्सी हो तो आप नागार्जुना का इंडेक्स या अदामा का कस्टोडिया भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इनको ज़मीन के माध्यम से भी दिया जा सकता है। और रही बात अब उन किसान साथियों की जिनके अफीम में यह शिकायत है कि डोडों के साइज़ बड़ा नहीं हो रहा है, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, ये जो छोटे-छोटे डोडे आपको दिखाई दे रहे हैं, इनका साइज़ बड़ा कैसे किया जाए। तो किसान साथियों, इनका साइज़ बड़ा करने के लिए आपको किसी अच्छी कंपनी का प्रोडक्ट लेना होगा, जो कि मैं अभी आपको बताने वाला हूं कि आपको क्या स्प्रे करना है डोडों का साइज़ बढ़ाने के लिए। तो किसान साथियों, डोडों का साइज़ बढ़ाने के लिए आपको मल्टीप्लेक्स का जो त्रिशूल आता है उसका स्प्रे करना है 50 ग्राम पर पंप के हिसाब से। जो 15 लीटर वाला पंप होता है उसमें आपको 50 ग्राम लेना है, यानी कि 10 आरी के अफीम में आपको कम से कम 200 से 250 ग्राम के बीच में त्रिशूल का लेना है। एक किलो त्रिशूल की थैली आती है, ये अभी आप देख सकते हैं मेरे हाथ में किसान साथियों। ये जो एक किलो मल्टीप्लेक्स का त्रिशूल आता है, मल्टीप्लेक्स बहुत ही जानी मानी कंपनी है, इसका जो त्रिशक्ति आता है, माफ़ कीजिएगा मैं त्रिशूल बोल रहा था, इसका जो त्रिशक्ति आता है इसको आप 50 ग्राम पर पंप के हिसाब से स्प्रे करें। और आपको पर पंप के हिसाब से समझ नहीं आता है तो मैं आपको बता देता हूँ, दस आरी का जो अफीम होता है उसमें आपको 200 से 250 ग्राम त्रिशक्ति घोल कर स्प्रे करना है। उसके बाद आप सात टंकी बनाएं, 200 से 250 ग्राम त्रिशक्ति लेकर आपको सात टंकी कम से कम बनानी है। आप आठ भी बनाएं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो किसान साथियों, इसका स्प्रे करने से आपको डोडों में बहुत ही अच्छा सुधार देखने को मिलेगा। डोडों की बहुत अच्छी ग्रोथ और साइज़ आपको देखने को मिलेगी। और अफीम जिन भाइयों के चिपक चिपक कर आ रहा है, खुलकर आ नहीं रहा है, उसमें भी ये बहुत अच्छा कारगर है। तो किसान साथियों, आप ये करके अच्छा अफीम का उत्पादन ले सकते हैं। तो किसान साथियों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।